नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास बुलेटिन। अभी अभी खबरों का रुख कर लेते हैं। यूपी में मिशन शक्ति के तीसरे चरण का आगाज आज से होने वाला है। इसको लेकर लखनऊ में एक कार्यक्रम का आयोजन भी किया जाएगा और इस कार्यक्रम में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और सी एम योगी आदित्यनाथ शामिल होने वाले हैं। इस दौरान कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी किया जाएगा और इस कार्यक्रम के दौरान निराश्रित महिला पेंशन योजना के तहत सी एम उनतीस लाख से ज्यादा महिलाओं के खाते में चार सौ इक्यावन करोड़ रुपए हस्तांतरित भी करेंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री कन्या सुमन सुमंगला योजना के तहत डेढ़ लाख से ज्यादा बेटियों के खाते में तीस करोड़ से ज्यादा रुपए हस्तांतरित करेंगे। और इसके अलावा बता दें, उत्कृष्ट कार्य के लिए पिचहत्तर महिलाओं को सम्मानित भी किया जाएगा और इसमें पुलिस, स्वास्थ्य, सफाई समेत कई क्षेत्रों से जुड़ी महिलाएं शामिल हैं और सबसे ज्यादा ग्यारह महिलाएं लखनऊ की ही होंगी। वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आज सी डी बी और एग्जिम बैंक के द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किए गए कार्यक्रम में उभरते सितारे फंड का भी शुभारंभ करेंगी। बता दें, निर्मला सीतारमन दोपहर साढ़े तीन बजे अपना संबोधन देगी और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगी। आपको बता दें कि मिशन शक्ति के तीसरे चरण में बालानी दुग्ध उत्पादन कंपनी की तर्ज पर नई कंपनियां स्थापित होंगी और इसके साथ ही दिसंबर तक एक लाख नए स्वयं सहायता समूह बनाने का भी लक्ष्य रखा गया है। इसके अलावा मिशन शक्ति के तीसरे चरण में महिला बीट पुलिस अधिकारी की तैनाती भी की जाएगी। तो बता दें, आज से मिशन शक्ति के तीसरे चरण का आगाज होने वाला है। लखनऊ में कार्यक्रम होगा जिसमें कई महिलाओं को सम्मानित किया जाएगा। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन भी इसमें शामिल होंगी। वहीं uttar pradesh की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी कार्यक्रम में शामिल होंगी और कई महिलाओं को जो है सम्मानित किया जाएगा। साढ़े तीन बजे निर्मला सीतारमन अपना संबोधन देंगी और ऐसे में कई कार्यों का आयोजन भी इसमें किया जाएगा। चलिए, ज्यादा जानकारी के साथ लखनऊ से हमारी ब्यूरो चीफ रूबी सिद्दीकी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रूबी, आज से मिशन शक्ति के तीसरे चरण का आगाज होने वाला है, क्या कुछ और अपडेट है?
देखिए, सबसे पहले बता दूं, यहाँ पे योगी सरकार जो है वो पहले से ही, जब सरकार का विस्तार हुआ था उसके बाद से ही उन्होंने महिलाओं को लेकर खास एक कह सकते हैं कि योजना पहले से बना के रखे हुए थे, चाहे जननी सुरक्षा हो या बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ, ऐसे कई स्लोगन उन्होंने दे रखे थे।
जी,
अब साथ ही साथ उन्होंने कुछ काम अभी और भी स्टार्ट किए थे, जैसे पिंक बूथ की तैयारी की गई थी ताकि महिलाओं को खास ध्यान रखा जाए। अब मिशन शक्ति यानी कि महिलाओं का खास और बाईस में अगर विधानसभा बाईस की बात हम कर रहे हैं तो उसमें खास ध्यान रखने के लिए मिशन शक्ति का आयोजन किया जा रहा है।
जी
आज ये प्रोग्राम लखनऊ में किया जा रहा है और इसमें खुद गवर्नर मौजूद होंगी। इसके साथ ही साथ कई महिलाओं को सम्मानित भी किया जाएगा और ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि अगर महिलाओं को लेकर ये चल रहे हैं तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं अपनी मजबूती बनाते हुए जरूर नजर आएंगे, क्योंकि योगी सरकार ने अपने अनुपूरक बजट में भी खास तौर से महिलाओं के लघु उद्योग रोजगार के लिए भी बजट पेश करवाने की पूरी कवायद की थी।
जी।
अब चाहे ग्रामीण महिलाएं हो या शहरी महिलाएं हो, इनके लिए वो मिशन शक्ति योजना की आज वो एक शुरुआत मतलब शुरू हो चुकी होगी।
जी जी यानी कि रूबी, महिलाओं पर सबसे ज्यादा ध्यान योगी सरकार का या फिर केंद्र की सरकार का अक्सर रहता है और इसीलिए लगातार इस तरह के कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। लेकिन रूबी, आज जो महिलाएं सम्मानित होंगी उसमें सबसे ज्यादा लखनऊ की महिलाएं शामिल होंगी, ग्यारह लखनऊ की महिलाएं, क्या उस बारे में कोई जानकारी है? वो ग्यारह महिलाएं कौन है और किस क्षेत्र से वो आती हैं?
देखिए, जो महिलाएं हैं इन्होंने जो जिनको चुना है वो खास तौर से जो एन जी ओ से रिलेटेड कई ऐसे काम कर रही हैं जिससे रोजगार मिल सके या फिर ये कह सकते हैं गांव-गांव पहुंच के इनके मिशन को आगे बढ़ावा कर रही है, उनको शामिल किया गया है।
जी।
कुछ ऐसी महिलाओं को भी शामिल किया गया है जो छोटे-छोटे कामों से अपने रोजगार को उन्होंने बढ़ावा दिया है। तो निश्चित तौर पे जो ग्यारह महिलाएं हैं लखनऊ की, उनको खास तौर से फोन करके बुलाया गया था। पहले से इनको बता दिया गया था कि आप लोगों को सम्मानित किया जाएगा और आपके जो कार्य है यानी कि आपने अभी तक जो काम किए हैं उसको लेके सी एम जो है वो बहुत खुश है।
जी।
तो निश्चित तौर पे ये बिल्कुल साफ होता है मिशन दो हज़ार बाईस को लेकर अगर योगी सरकार महिलाओं को लेकर अभी ही लेकर चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं हर एक घर में एक महिला अपने वोट बैंक को मजबूत करती जरूर नजर आएगी। तो ऐसे में सम्मानित करना या ये कह सकते हैं अपने कार्यक्रम के जरिए लोगों को या महिलाओं को ये बताना कि अब जुट जाइए मिशन दो हज़ार बाईस को लेकर और अब वक्त कम बचा है, गवर्नर खुद पहुंचेंगे इस प्रोग्राम में।
जी। जी रूबी, देखिए आज जो कार्यक्रम होने वाला है उसमें कहा जा रहा है कि कई नई कंपनियां होंगी जिन्हें स्थापित किया जाएगा और इसके साथ ही दिसंबर तक एक लाख नए स्वयं सहायता समूह बनाने का भी लक्ष्य रखा गया है। इसके बारे में और क्या कुछ अपडेट है?
देखिए, स्वयं सहायता समूह पहले भी चल रहा था, लेकिन जो अब इस सरकार ने तवज्जो खास दिया है क्योंकि पहले से ज्यादा जो समूह चल रहे थे वो कह सकते हैं डमी बन चुके थे। अब ऐसे में योगी सरकार ने महिलाओं के ही जरिए उन डमी को पूरी तरीके से जीवित कर दिया है और इनका ये कहना यही रहा है शुरू से, क्योंकि इनके जो एजेंडा थे पहले ही जब सरकार बनाई थी तो उसी टाइम उसने ये क्लियर कर दिया था कि जो महिलाओं को लेकर खासतौर से जो छोटे-छोटे से एन जी ओ चल रहे हैं उन सबको एक साथ मिला लिया जाएगा, यानी जो रोजगार होंगे छोटे-छोटे गांव तक पहुंचाने के लिए, या ये कह सकते हैं शिक्षा ही क्यों ना हो या स्वास्थ्य ही क्यों ना हो, उन सभी को एक साथ करके एक एन जी ओ को इकट्ठा करके लगभग जो एन जी ओ होंगी उन सभी के साथ मिलकर सरकार की तरफ से जो मदद की जाएगी, इस मदद के लिए उन्होंने छह सौ करोड़ की बजट में शामिल किया था।
जी। जी।
और अब जो इस तरीके से समूह सहायता केंद्र हो या फिर ये कह सकते हैं मिशन शक्ति के जरिए वो एक संदेश ये देना चाहते हैं कि हम छोटे-छोटे समूहों को एक साथ लेके चल रहे हैं जिससे सभी महिलाओं को घर बैठे ही रोजगार मिल सके।
जी चलिए रूबी, आप हमारे साथ बनी रहिएगा, आगे भी आपसे किसी और खबर पर अपडेट लेंगे। तो आज यूपी में मिशन शक्ति के तीसरे चरण का आगाज होने वाला है। ऐसे में केंद्रीय वित्त मंत्री, राज्यपाल और मुख्यमंत्री खुद इस कार्यक्रम में शामिल होंगे और कई महिलाओं को इसमें सम्मानित भी किया जाएगा। दिल्ली में शुक्रवार रात से ही झमाझम बारिश जारी है और बारिश की वजह से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। मूसलाधार बारिश होने की वजह से दिल्ली के कई इलाकों में पानी भर गया है। सड़कों पर पानी जमने की वजह से ट्रैफिक भी काफी प्रभावित हो रहा है। शहर के आजाद मार्केट अंडरपास में करीब डेढ़ फीट तक पानी जम गया है और ऐसे में इस रास्ते को ही बंद करना पड़ा है। इसके अलावा I T O इलाके में भी अंडरपास में पानी जमा हुआ है और ऐसे में मौसम विभाग के मुताबिक Uttarakhand, uttar pradesh, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में भारी बारिश की संभावना है। वहीं आपको कुछ तस्वीरें भी दिखाएंगे, चार तस्वीरें आपको दिखाएंगे कि कहां कहां कैसे पानी की स्थिति क्या है दिल्ली में। और बता दें पूर्वोत्तर राजस्थान और विदर्भ के भी कुछ हिस्सों में, मराठवाड़ा, तेलंगाना, तटीय आंध्र प्रदेश और दक्षिण गुजरात के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश भी हो सकती है। देखिए तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। दिल्ली एन सी आर में झमाझम बारिश हुई है और कई अंडरपास पूरी तरह से डूब चुके हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं और बारिश से अब सड़कों पर जाम जैसी स्थिति बन गई है क्योंकि दस बज चुके हैं और अक्सर ये समय ऑफिस जाने वालों के लिए होता है और ऐसे में सड़कों पर अब बहुत भारी भीड़ देखने को मिल रही है, चाहे वो दिल्ली एन सी आर से जुड़ा कोई भी इलाका हो या फिर यू पी के कई और इलाके हो, स्थिति सब जगह एक सी बनी हुई है। वहीं आपको बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक कई इलाकों में भारी बारिश की संभावना है और ऐसे में मौसम विभाग ने बताया है कि तेलंगाना, उड़ीसा, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश के भी कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ इलाकों में तेज बारिश हो सकती है। वहीं अगर यूपी की बात कर ली जाए, यूपी में भी बारिश से हालात जो है वो बेहद ही खराब हैं, चाहे गाजियाबाद हो, नोएडा हो, मेरठ हो, लखनऊ हो, तमाम जगह बारिश की वजह से काफी सारी परेशानियां लोगों को झेलनी पड़ रही हैं। चलिए ज्यादा जानकारी के साथ एक बार फिर से हम अपने ब्यूरो चीफ का रुख करेंगे, रूबी सिद्दीकी का। रूबी, दिल्ली एन सी आर में तो आज बारिश बहुत ज्यादा हुई है और तस्वीरें भी लगातार पानी भरने के सामने आ रही हैं। लखनऊ और या फिर यूपी के कई इलाकों में स्थिति कैसी है?
रूबी, क्या आप मुझे सुन पा रही हैं? संपर्क करने की कोशिश करेंगे रूबी से दोबारा। तो देखिए, दिल्ली एन सी आर में झमाझम बारिश हुई है, कई जगहों पर अंडरपास पूरी तरह से बंद हो चुके हैं, डूब चुके हैं और इसको देखते हुए प्रशासन ने उन्हें जो है बंद कर दिया है। वहीं और बता दें, कई रास्ते में भारी पानी भी भर गया है, जल जमाव जैसी स्थिति पैदा हो गई है और अब जब दस से ज़्यादा बज चुके हैं तो ऐसे में अब कई इलाकों में जाम जैसी स्थिति भी देखने को मिल रही है, क्योंकि लोगों का ऑफिस जाने का समय है। ऐसे में पानी भरने की वजह से कई किलोमीटर का जाम भी कई जगहों पर लगा हुआ है। तस्वीरें सामने लगातार आ रही हैं, चाहे जाम की हो या पानी भरने की हो। कई इलाके ऐसे हैं जहां पर कई फीट तक पानी जो है वो पूरी तरह से भर चुका है। ऐसे में मौसम विभाग ने पहले ही अलर्ट जारी किया था और कहा था कि बारिश जो है आने वाले दिनों में होगी और आज दिल्ली के लिए मौसम विभाग की तरफ से ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया हुआ है। हालांकि दिल्ली में कल शाम से ही हल्की हल्की बारिश हो रही थी, लेकिन कल रात से जिस तरह से तेज से बारिश हो रही थी, दिल्ली एन सी आर सहित आसपास के कई इलाकों में बहुत ज़्यादा पानी भर गया है, जिससे लोगों को तमाम परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो बता दें, दिल्ली एन सी आर हो या फिर आसपास के कई इलाके हो, हालांकि बारिश जो है वो Uttarakhand में भी काफ़ी हो रही है। उसके अलावा बात की जाए यू पी की, यू पी में भी कई जिलों में बारिश हो रही है। हालांकि यू पी में पहले से भी कई जिलों में लगातार बारिश जारी थी। ऐसे में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया हुआ था और आज भी मौसम विभाग ने कहा है कि कई इलाकों में, कई राज्यों में बारिश होने की पूरी संभावना है। इसीलिए आज दिल्ली में जो बारिश हुई, लोगों को राहत ज़रूर मिली उमस भरी गर्मी से, लेकिन ये बारिश अपने साथ मुसीबत लेके आई और कल रात से ही हो रही लगातार बारिश ने लोगों के लिए अब मुसीबत पैदा कर दी है, क्योंकि रास्ते पूरी तरह से जल पूरी तरह से डूब चुके हैं पानी में और ऐसे में जल जमाव की स्थिति हर जगह देखी जा रही है, जिससे ट्रैफिक भी पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है। कई रास्तों पर लंबा लंबा जाम लगा हुआ दिख रहा है, जिससे लोगों को आने जाने में परेशानियां हो रही हैं। तो आपको बता दें कि पूर्वी राजस्थान और कच्छ के इलाकों में भी हल्की बारिश हो सकती है, मौसम विभाग ने ये संभावना जताई है। वहीं शनिवार यानी आज के दिन दिल्ली भर दिल्ली में पूरे दिन भर जबरदस्त बारिश की संभावना जताई गई है। ऐसे में मौसम विभाग की ओर से दिल्ली के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया हुआ है। बता दें, मौसम विभाग ने बताया कि दिल्ली में शनिवार को मध्यम से तेज बारिश हो सकती है, यानी कि आज के लिए ये अलर्ट जारी किया गया था मौसम विभाग की तरफ से। मौसम विभाग के मुताबिक न्यूनतम तापमान भी पच्चीस डिग्री रह सकता है और ऐसे में लोगों को अब उमस भरी गर्मी जो पिछले कई दिनों से दिल्ली में हो रही थी, उससे अब लोगों को निजात मिल गया है। लोगों को जो है वो राहत मिलती हुई ज़रूर नज़र आ रही है, लेकिन ऐसे में लोगों के लिए मुसीबत बहुत ज़्यादा खड़ी हो गई है, क्योंकि कई रास्ते ऐसे हैं जो पूरी तरह से जलमग्न हो गए हैं। ट्रैफिक पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है, जिससे लोगों को ऑफिस या फिर और जगहों पर आने जाने में तमाम दिक्कतें हो रही हैं। चलिए ज्यादा जानकारी के साथ एक बार फिर से रूबी सिद्दीकी का रुख करेंगे। रूबी, दिल्ली एन सी आर में तो आज झमाझम बारिश हुई है, जिससे पूरी तरह से ट्रैफिक भी प्रभावित हो रहा है। यू पी के भी कई इलाके इससे प्रभावित हैं। लखनऊ के क्या हालात हैं?
पारुल, कह सकते हैं कि बारिश होने की वजह से मौसम में काफी तब्दीली देखने को मिल रही है, क्योंकि जो उमस भरी जो गर्मी थी उससे थोड़ी बहुत जनता को राहत मिल चुकी है।
जी
हालांकि लखनऊ हो, लखनऊ के आसपास के बाकी जिलों की हम बात करते हैं, उन सभी जगहों पे बारिश का सामना लगातार सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि कई फसलें भी पता लगा है कि वहाँ के नष्ट होने के भी सूचनाएं मिली है, क्योंकि किसानों के लिए भी काफी बड़ी दिक्कतों का ये महीना होता है।
जी
तो लखनऊ समेत बाराबंकी हो या सीतापुर हो या हरदोई हो, बाकी जिलों या उत्तरी uttar pradesh की बात करें या पश्चिमी uttar pradesh की बात करें, तो उन सभी जगहों पे बारिश की जो संभावनाएं हैं लगातार बनी हुई है।
जी।
लखनऊ में भी लगातार रात से बारिश हो रही है, अभी भी थोड़ी बहुत बारिश की बूंदाबांदी भी दिख रही है, लेकिन कई जगह ऐसे हैं जहाँ पे जल भराव भी हो चुका है। यानी कि ऐसे में सरकार की भी पोलें खुल चुकी हैं कि सरकार जो दावा कर रही थी कि बहुत ही अच्छे कार्य करवाए गए हैं, खासतौर से पी डब्ल्यू डी की अगर हम बात करें तो उन सड़कों की जो हालत है, बदहाली का जो तस्वीरें हैं अब बिल्कुल साफ दिख रही हैं।
जी रूबी, क्या जाम जैसी स्थिति भी देखने के लिए मिल रही है लखनऊ में, क्योंकि तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पर पानी बहुत ज्यादा भर गया है, जिससे अब दस बजे के समय दस या नौ बजे से लगातार जाम जैसी स्थिति पैदा हो गई है।
जी पारुल, बिल्कुल, क्योंकि ये ऑफिस का टाइम होता है और यहाँ के जो खास इलाके हैं, खासतौर से अगर हम बात करते हैं हजरतगंज हो या फिर गोमती नगर हो, क्योंकि परिवर्तन चौक से लेकर यहाँ पे रास्ता जो खुदा हुआ है वो अभी तक बना नहीं है, जिसके वजह से लंबी कतारें लगाए लगातार नजर आती हैं गाड़ियों की, चाहे टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो।
लखनऊ के पुराने इलाके की अगर हम बात करते हैं, अमीनाबाद हो, वजीरगंज हो, ये सब बहुत छोटे छोटे से इलाके माने जाते हैं, छोटी छोटी तंग गलियां होती हैं, उन जगहों पर भी जल भराव देखने की स्थिति बनी रहती है।
जी
कुछ ऐसे जगह होते हैं जहाँ पे हजरतगंज के जैसे जागरण चौराहा हो, यहाँ का फेमस जगह है, वहाँ पे खुली व्यवस्था की गई है, यानी कि जो नाले हैं उनके जो उतार चढ़ाव का खास ध्यान रखे हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री का आवास उधर ही की तरफ लगता है, तो खास ध्यान रखा है इस, इस इलाके को। और लखनऊ की और जगहों की अगर हम बात कर रहे हैं, विकास नगर हो, इंदिरा नगर हो, इन सभी जगहों पे जाम काफी दिखने को मिलते हैं, क्योंकि सुबह का जो वक्त होता है सभी अपने काम पे निकलते हैं, जिसकी वजह से काफी जल भराव की वजह से लोगों को वहां पर रुकना या स्टॉपेज हो जाता है।
जी जी यानी कि रूबी, साफ तौर पर नगर निगम की लापरवाही भी सामने आ रही है, क्योंकि बारिश का मौसम है, ऐसे में मौसम विभाग जब लगातार अलर्ट जारी कर रहा था कि बारिश पड़ेगी, उससे पहले भी तैयारियां नगर निगम की तरफ से नहीं की गई, जिसका नतीजा ये है कि आज कई जगहों पर पानी बहुत ज्यादा भर गया है।
पारुल, पहले ही मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया था, यानी कि जब मौसम विभाग पहले से ही बता रहा है कि तैयारी पूरी कर ली जाए, ऐसे में कहीं से कोई भी ऐसी जगह नहीं देखने को मिल रही है जो सरकार ने दावे जो किए हों वो पूरे हुए हों। खासतौर से नगर निगम की हम बात करते हैं या फिर ये कह सकते हैं सड़कों की बदहाली बिल्कुल साफ नजर आती है।
जी
कई सड़क ऐसी होती है जहाँ पे गाड़ियां भी फंस जाती हैं, कई लोग ऐसे भी होते हैं जहाँ पर घंटों खड़े रह जाते हैं। तो बदहाली का जो शिकार है यानी कि जनता को ही होना पड़ रहा है, चाहे बारिश का महीना हो या फिर ये कह सकते हैं कि गर्मी का महीना हो। उमस से भले ही राहत राहत मिल गई हो, लेकिन जो गड्ढे हो या जाम हो या जल भराव हो, उसके वजह से जनता जो है वो अभी भी परेशानियों का ही सामना कर, कर रही है।
जी चलिए रूबी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो लखनऊ हो, दिल्ली हो, नोएडा हो, गाजियाबाद हो, कोई भी इलाका हो, हर तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है और दिल्ली भी इस समय पूरी तरह पानी में डूबी हुई दिख रही है। तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे थे कि किस तरह से कई अंडरपास भी दिल्ली में पूरी तरह से बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि पानी इतना ज़्यादा भर गया है। और ऐसे में नोएडा में भी लगातार स्थिति ऐसी बनी हुई है। फिर चाहे गुड़गांव की बात कर ली जाए या गाजियाबाद की बात कर ली जाए, लखनऊ की बात कर ली जाए, लगातार कल से हो रही बारिश की वजह से लोगों के सामने अब तमाम दिक्कतें खड़ी हो गई हैं। हालांकि उमस भरी गर्मी से राहत ज़रूर लोगों को मिली है, लेकिन ये बारिश अपने साथ साथ मुसीबत भी लेकर आई है।
तो बता दें, मौसम विभाग ने पहले से ही कई दिनों से अलर्ट जारी किया हुआ था बारिश का। ऐसे में आज पूरे दिन भर के लिए दिल्ली के लिए ऑरेंज अलर्ट मौसम विभाग की तरफ से जारी किया गया है और बारिश पूरे दिन होने की मौसम विभाग की तरफ से संभावना भी जताई गई है। लेकिन ऐसे में बारिश जो कल रात से हो रही है उसने दिल्ली की रफ्तार एक बार फिर से रोक दी है। जी हाँ, क्योंकि वाहनों पर जो है वो पूरी तरह से रफ्तार वाहनों की रुकती हुई नजर आ रही है। जाम जैसी स्थिति कई इलाकों में दिख रही है, चाहे फिर वो कोई भी इलाका हो, दिल्ली एन सी आर हो या फिर उसके आसपास का कोई इलाका हो, यू पी में कोई भी जिला हो। Uttarakhand की बात भी कर ली जाए तो Uttarakhand में भी स्थिति ऐसी बनी हुई है। लगातार कल से हो रही बारिश के बाद जाम जैसी स्थिति कई जगहों पर पैदा हो गई है और स्थिति बेहद ही खराब हो रही है। चलिए इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ मनोवर चौहान मेरठ से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनोवर, क्या कुछ अपडेट है, मेरठ में क्या हालात हैं बारिश के?
देखिए, अगर मेरठ की बात की जाए तो यहाँ गुरुवार रात से ही बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया था। गुरुवार रात को हालांकि हल्की बारिश रही जो अनुमान था, लेकिन सुबह शुक्रवार होते होते दिन भर हल्की हल्की बारिश आती रही जाती रही, यानी पूरा दिन बारिश रही।
जी
लेकिन शुक्रवार रात को बारिश, मूसलाधार बारिश पड़ी, काफी तेज बारिश हुई, जिससे कई इलाकों में जलभराव की स्थिति बन गई है। और खासतौर से जो नाले थे, नालियां थी, वो चोक हो गई और जलभराव के चलते लोग परेशान रहे।
जी
हालांकि अगर यहाँ पर तापमान की बात की जाए तो सात पॉइंट छह डिग्री की डुबकी तापमान ने लगाई है, जिससे मौसम खुशनुमा हुआ है, गर्मी से राहत मिली है।
मनोवर, तापमान में तो गिरावट आई है और लोगों को उमस भरी गर्मी से भी राहत मिली है, लेकिन क्या नगर निगम की तरफ से कोई कदम उठाया जा रहा है? क्योंकि अब देखिए बारिश हो गई, कई जगहों पर पानी भर गया, जाम जैसी स्थिति हो गई है, नगर निगम इस पर क्या कुछ कर रहा है?
देखिए, नगर निगम पहले ही दावे वादे करता है कि मानसून से पहले ही तमाम नाले साफ कर दिए जाएंगे, नालियां जो चौक हैं उनको दुरुस्त कर लिया जाएगा, लेकिन ये केवल दावे वादे शायद कागजों पर होते हैं, क्योंकि जब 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 मेरठ शहर के अंदर बारिश आती है तो काफी इलाके ऐसे हैं जो पानी में डूब जाते हैं, निकासी नहीं होती है।
जी
और यही वजह है कि नगर निगम की सुस्ती के चलते ही लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, गंदगी से दो चार होना पड़ता है। हालांकि बताया ये भी जा रहा है कि मेरठ में अब तेईस को भी जो वेस्ट यू पी है यहाँ बारिश होगी, मौसम विभाग ने इसका अनुमान लगा दिया है। और अब ऐसे में देखना यह भी होगा कि जिस तरीके के हालात अभी बने हुए हैं, जगह जगह जलभराव की स्थिति है, भविष्य में क्या नगर निगम के लोग इस ओर ध्यान देंगे?
जी
क्योंकि होता यही है जब जलभराव हो जाता है तो ये लोग तब चलते हैं, और जो तो चीज चौक हो जाती है, नाला या फिर कोई नाली या फिर आ, बड़ा नाला, उसको खोलने की कोशिश करते हैं, क्योंकि देखा ये भी गया है पारुल, यहाँ पर जो नाले हैं वो इस तरह से अटे हुए थे कि पूरी गंदगी के साथ साथ जो बड़ा कचरा था वो नालों में था।
जी
एक बच्चा नाले में गिर गया था मेरठ में और उसकी डेथ हो गई थी और डेड बॉडी को तलाशने में पूरा दिन लग गया था।
जी
यानी आप जाहिर तौर पर जान सकते हैं कि नाले इतने भयावह हैं कि अगर कोई गिर जाए जान तो बचना मुश्किल है ही, साथ ही इसकी तलाश करना भी बहुत मुश्किल है। तो ये एक बड़ी बात है, यहाँ पर जो नाले हैं वो साफ नहीं होते हैं, उनके अंदर शर्ट जमा होती है, गंदगी जमा होती है और एक दलदल नुमा नाले यहाँ हो चुके हैं और उनकी सफाई ना होने के चलते ही इलाके में जल भराव की स्थिति बनती है।
जी
और ये छोटे छोटे नाले हैं वो भी इसलिए चौक होते हैं क्योंकि बड़े नाले के अंदर पानी नहीं जा पाता है और यही वजह है कि जब शहर के पानी की निकासी की व्यवस्था है वो दुरुस्त नहीं होती है और इसी के चलते जलभराव की स्थिति पनपती है। पारुल।
जी चलिए मनोवर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो दिल्ली एन सी आर और उसके आसपास के इलाकों में बारिश से स्थिति काफी खराब हो गई है, जल जमाव देखा जा रहा है। चाहे मेरठ की बात कर ली जाए, लखनऊ की बात कर ली जाए, गाजियाबाद की बात कर ली जाए, नोएडा की, हर जगह जो है पानी बहुत ज्यादा भर गया है। ऐसे में ट्रैफिक सबसे ज्यादा प्रभावित हो रहा है, इससे लोगों को परेशानियों से गुजरना पड़ रहा है। तालिबानी कब्जे में कांप रहे अफगानिस्तान में काबुल एयरपोर्ट पर कोहराम थमने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं अफगान जमीन पर फंसे भारतीयों को सुरक्षित निकालने की कोशिशों को भी कई मुश्किलों से जूझना पड़ रहा है। दरअसल काबुल से निकलने को लेकर उमड़ रही भीड़ कई मुल्कों की सैन्य उड़ानों की शेड्यूलिंग की समस्या की वजह से अफगानिस्तान भेजा गया है। ऐसे में भारतीय वायुसेना का विमान शुक्रवार देर रात भी उड़ान नहीं भर सका। हालांकि संकेत हैं कि शनिवार यानी कि आज भारतीय वायुसेना का सी सेवनटीन विमान ढाई सौ से ज्यादा लोगों को लेकर उड़ान भर सकेगा और दोपहर बाद भारत पहुंचेगा। साथ ही जल्द एक और सैन्य विमान भेजकर बचे हुए लोगों को निकालने जाने की तैयारी की गई है। इस बीच काबुल में फंसे भारतीय नागरिकों और भारत आने की कोशिश में जुटे अफगान नागरिक बेहद ही मुश्किल हालात में सी सेवनटीन की सहायता उड़ान का इंतजार कर रहे हैं। काबुल हवाई अड्डे पर बीते पांच दिनों से मौजूद भीड़ के दबाव में व्यवस्थाएं जहां चरमरा गई हैं, वहीं हवाई अड्डे को नियंत्रित कर रहे अमेरिकी अधिकारियों को भी अलग अलग देशों से आ रही उड़ानों को छोटे रनवे वाले हामिद करजई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर टर्न अराउंड टाइम को साधने की चुनौती आ रही है। यानी एक विमान के उतरने, यात्रियों को बैठाने और फिर उड़ान भरने के बीच कम से कम समय लगे, इसकी मुश्किलें सामने आ रही है। सूत्रों के मुताबिक समस्या एयरपोर्ट पर सैन्य विमानों की उड़ान में तालमेल को लेकर भी आ रही है और ऐसे में काबुल के अपेक्षाकृत छोटे सैन्य रनवे क्षेत्र में किसी भी विमान को उतरने, यात्रियों को बैठाने और उड़ान भरने के लिए बेहद कम समय दिया जा रहा है, क्योंकि फिलहाल सैन्य उड़ानें ही हो रही है, इसीलिए सभी देशों के सैन्य विमानों का दबाव है। जाहिर तौर पर भारत को विमान के एयरपोर्ट पहुंचने और बड़ी संख्या वाले यात्री दल को बैठाने के लिए कम से कम दो घंटे का समय चाहिए।
इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.